एक पोर्टेबल पावर सप्लाई, विशेष रूप से lithium-ion battery, आज की आधुनिक तकनीकी दुनिया की जीवन रेखा बन चुकी है। एक ऐसी दुनिया की कल्पना करें जहाँ सभी कारें इंडक्शन मोटरों से चलती हों, न कि आंतरिक दहन इंजनों से। इंडक्शन मोटर इंजीनियरिंग के हर पहलू से आंतरिक दहन इंजनों से अधिक उच्च क्षमता वाली होती है और इसके साथ ही इंडक्शन मोटर मजबूत और अधिक सस्ती भी होती है। आंतरिक दहन इंजनों का एक और नुकसान ये है कि ये इंजन RPM के एक narrow band में प्रयोग करने योग्य torque पैदा करती है। इन सभी कारकों को ध्यान में रखते हुए इंडक्शन मोटर निश्चित रूप से ऑटोमोबाइल के लिए परफेक्ट चुनाव होते हैं, लेकिन इंडक्शन मोटर के लिए विद्युत आपूर्ति ऑटोमोबाइल के क्षेत्र में इंडक्शन मोटर की बड़ी क्रांति लाने में बाधा साबित हो रही है। आइए पता लगाते हैं कि lithium-ion cells की मदद से tesla में इस समस्या का समाधान कैसे किया गया और lithium-ion cells भविष्य में और भी बेहतर कैसे बन सकती हैं। आइए tesla सेल को बैटरी पैक से बाहर निकालते हैं और खोल कर देखते हैं। आप इसके अंदर रासायनिक यौगिकों की अलग-अलग परतें देख सकते हैं। tesla की lithium-ion battery धातुओं से जुड़ी एक रोचक परिकल्पना के आधार पर काम करती है, जिसे इलेक्ट्रोकेमिकल पोटेंशियल कहा जाता है। इलेक्ट्रोकेमिकल पोटेंशियल धातुओं की इलेक्ट्रॉन खोने की प्रवृत्ति होती है। वस्तुतः एलेजेंड्रो वोल्टा द्वारा 200 से भी अधिक सालों पहले बनाई गई सबसे पहली सेल इलेक्ट्रोकेमिकल पोटेंशियल की परिकल्पना पर आधारित थी। यहाँ पर एक सामान्य इलेक्ट्रोकेमिकल श्रृंखला दिखाई गई है। इन मानों के अनुसार इलेक्ट्रॉन्स घटने की सबसे उच्च प्रवृत्ति लिथियम में होती है और इलेक्ट्रॉन्स घटने की सबसे निम्न प्रवृत्ति फ्लोरिन में होती है। वोल्टा ने दो अलग-अलग इलेक्ट्रोकेमिकल पोटेंशियल वाली धातुएं ली। यहाँ पर जिंक और सिल्वर लिए गए हैं और विद्युत धारा का एक बाह्य बहाव बनाया। सोनी ने वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे lithium-ion battery का पहला व्यावसायिक मॉडल बनाया। वो भी इलेक्ट्रोकेमिकल पोटेंशियल की परिकल्पना पर आधारित था। लिथियम आयन सेल में लिथियम का प्रयोग किया गया, जिसमें इलेक्ट्रॉन खोने की उच्चतम प्रवृत्ति होती है। लिथियम धातु की पहली परत में केवल एक इलेक्ट्रॉन होता है और वो इस इलेक्ट्रॉन को भी हटाने का लगातार प्रयास करती है। इसी कारण से शुद्ध लिथियम अत्यधिक प्रतिक्रियाशील धातु होती है, यहाँ तक कि ये पानी और हवा के साथ भी प्रतिक्रिया करती है। शुद्ध रूप में लिथियम के एक प्रतिक्रियाशील धातु होने के कारण lithium-ion battery के संचालन की ट्रिक काम करती है, लेकिन जब लिथियम किसी धातु के ऑक्साइड का भाग होती है, ये काफी स्थिर होती है। मान लीजिए किसी तरह लिथियम के परमाणु को इसके धातु ऑक्साइड से अलग कर देते हैं, तो ये लिथियम बहुत अस्थिर होगा और तुरंत ही एक लिथियम आयन और एक इलेक्ट्रॉन का रूप ले लेगा।
लेकिन धातु के ऑक्साइड के रूप में लिथियम कहीं अधिक स्थिर होता है। अगर आप इलेक्ट्रॉन और लिथियम आयन को लिथियम और धातु के ऑक्साइड के बीच प्रवाहित होने के लिए दो अलग-अलग मार्ग दे सकें तो लिथियम का परमाणु अपने आप ही धातु ऑक्साइड के हिस्से में पहुँच जाएगा। इस प्रक्रिया के दौरान हमने एक मार्ग के ज़रिए इलेक्ट्रॉन के प्रवाह से विद्युत का उत्पादन कर लिया है। इन सभी बातों से ये स्पष्ट होता है कि हम लिथियम के धातु ऑक्साइड से विद्युत उत्पादन कर सकते हैं और लिथियम के परमाणु से अलग हुए इलेक्ट्रॉन को बाहरी सर्किट की ओर ले जा सकते हैं। आइए देखें कि lithium-ion cells इन दो लक्ष्यों को कैसे पूरा करती है। एक व्यवहारिक लिथियम आयन सेल में एक इलेक्ट्रोलाइट और ग्रेफाइट का प्रयोग भी होता है। ग्रेफाइट की संरचना कई परतों वाली होती है। ये परतें आपस में बहुत हल्के से जुड़ी होती हैं ताकि अलग हुए लिथियम आयंस को वहाँ आसानी से सहेजा जा सके। ग्रेफाइट और धातु ऑक्साइड के बीच इलेक्ट्रोलाइट एक गार्ड की तरह काम करता है, जो केवल लिथियम आयंस को ही गुजरने देता है। आइए देखते हैं जब आप इस व्यवस्था में एक विद्युत स्रोत जोड़ते हैं तो क्या होता है। विद्युत स्रोत का सकारात्मक सिरा साफ़ तौर पर इलेक्ट्रॉन्स को आकर्षित करेगा और उन्हें धातु ऑक्साइड के लिथियम परमाणु से अलग कर देगा। ये इलेक्ट्रॉन्स बाहरी सर्किट से प्रवाहित होते हैं क्योंकि वे इलेक्ट्रोलाइट से गुजरकर ग्रेफाइट की परत तक नहीं पहुँच सकते। इसी समय सकारात्मक चार्ज वाले लिथियम आयंस नकारात्मक टर्मिनल की ओर आकर्षित होंगे और इलेक्ट्रोलाइट से होकर प्रवाहित होंगे। लिथियम आयंस भी ग्रेफाइट परत पर पहुँचेंगे और वहीं कैद हो जाएँगे। एक बार जब सभी लिथियम आयंस ग्रेफाइट की चादर तक पहुँच जाते हैं तो सेल पूरी तरह चार्ज हो जाती है। इस प्रकार हमने पहले उद्देश्य को पूरा कर लिया, यानी लिथियम आयंस और इलेक्ट्रॉन्स को धातु ऑक्साइड से अलग कर लिया। जैसा कि हमने बताया, ये एक अस्थिर अवस्था है, जैसे कि तलवार की नोक पर खड़े होना। जैसे ही विद्युत स्रोत हटाया जाता है और एक लोड जोड़ा जाता है, लिथियम आयन वापस धातु ऑक्साइड के भाग के रूप में अपनी स्थिर अवस्था में वापस जाना चाहते हैं। इनकी इसी प्रवृत्ति के कारण लिथियम आयंस इलेक्ट्रोलाइट से होकर और इलेक्ट्रॉन्स लोड से होकर गुजरते हैं, जैसे किसी पहाड़ी से फिसल रहे हों। इस तरह हमें लोड के ज़रिए विद्युत धारा प्राप्त होती है। कृपया यहाँ गौर करें कि lithium-ion cells की प्रतिक्रिया में ग्रेफाइट की कोई भूमिका नहीं होती है। ग्रेफाइट केवल लिथियम आयंस के लिए संग्रहण माध्यम का काम करता है। यदि किसी असामान्य स्थिति के कारण सेल का आंतरिक तापमान बढ़ता है तो तरल इलेक्ट्रोलाइट सूख जाएगा और एनोड तथा कैथोड के बीच शॉर्ट सर्किट हो जाएगा और इस स्थिति में आग लग सकती है या धमाका भी हो सकता है। ऐसी परिस्थिति से बचने के लिए इलेक्ट्रोड्स के बीच एक विद्युत अवरोधी पट्टी लगाई जाती है, जिसे सेपरेटर कहते हैं। इस सेपरेटर से बहुत छोटे लिथियम आयंस प्रवेश कर सकते हैं, क्योंकि इसमें अति सूक्ष्म छिद्र होते हैं।
एक व्यावहारिक सेल में कॉपर और एल्यूमीनियम फॉयल के ऊपर ग्रेफाइट और मेटल ऑक्साइड का कोट होता है। यहाँ फॉयल करंट कलेक्टर्स की तरह काम करता है और करंट कलेक्टर से पॉजिटिव और नेगेटिव टैप को आसानी से बाहर निकाला जा सकता है। लिथियम का ऑर्गेनिक सॉल्ट इलेक्ट्रोलाइट की तरह काम करता है और सेपरेटर शीट के ऊपर इसका कोट किया जाता है। ये तीनों शीटें एक सेंट्रल स्टील कोर के चारों ओर एक सिलेंडर पर बंधी होती है, जिससे सेल और भी ज़्यादा कॉम्पैक्ट बनती है। एक स्टैंडर्ड tesla सेल का वोल्टेज तीन से 4.2 वोल्ट के बीच होता है। एक मॉड्यूल बनाने के लिए ऐसी कई tesla सेल समानांतर रूप से एक श्रृंखला में जुड़ी होती हैं। tesla कार का बैटरी पैक बनाने के लिए ऐसे 16 मॉड्यूल एक श्रेणी में जुड़े होते हैं। संचालन के समय lithium-ion सेल बहुत गर्मी पैदा करती है और उच्च तापमान सेल की परफॉर्मेंस खराब कर देगा। इतनी बड़ी मात्रा में सेल्स में तापमान, चार्ज की स्थिति, वोल्टेज प्रोटेक्शन और सेल हेल्थ की निगरानी के लिए एक बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम का उपयोग किया जाता है। tesla बैटरी पैक में ग्लाइकोल आधारित कूलिंग तकनीक का उपयोग किया जाता है। बैटरी का तापमान अनुकूल बनाए रखने के लिए बीएमएस द्वारा ग्लाइकोल का फ्लो नियंत्रित किया जाता है। बीएमएस का दूसरा महत्वपूर्ण काम वोल्टेज प्रोटेक्शन है। उदाहरण के लिए चार्जिंग के दौरान इन तीनों सेल्स में अधिक कैपेसिटी वाली सेल बाकियों से ज़्यादा चार्ज होगी। इस समस्या के समाधान के लिए बीएमएस सेल बैलेंसिंग का उपयोग करता है। सेल बैलेंसिंग में सभी सेल समान रूप से चार्ज और डिस्चार्ज होती हैं। इस प्रकार उनकी अधिक या कम वोल्टेज से सुरक्षा होती है। इसी जगह पर tesla निसान की बैटरी तकनीक को मात देता है। उनके सेल के बड़े आकार और सक्रिय कूलिंग प्रणाली न होने के कारण निसान लीफ में बैटरी कूलिंग एक बड़ी समस्या है। छोटे और कई सारे सेल के डिज़ाइन का एक और लाभ है। हाई पावर की मांग की स्थिति में डिस्चार्ज स्ट्रेन सभी सेल्स में बराबरी से बढ़ जाता है। यदि हमने एक अकेली बड़ी सेल इस्तेमाल की होती तो उस पर बहुत ज़्यादा स्ट्रेन पड़ता और वो समय से पहले ही खत्म हो जाती। बहुत सारी छोटी सिलेंड्रिकल सेल का उपयोग करके जो विनिर्माण तकनीक पहले से स्थापित है, tesla ने एक सफल निर्णय लिया है। lithium-ion cells की पहली चार्जिंग के दौरान एक जादुई घटना होती है, जो lithium-ion cells को अचानक खत्म होने से बचाती है। आइए देखें कि वो क्या है। ग्रेफाइट परत के इलेक्ट्रॉन मुख्य समस्या होते हैं। इलेक्ट्रॉन के संपर्क में आने से इलेक्ट्रोलाइट क्षीण हो जाता है। हालाँकि इलेक्ट्रॉन कभी इलेक्ट्रोलाइट के संपर्क में नहीं आता। इसका कारण एक आकस्मिक खोज है, जिसे सॉलिड इलेक्ट्रोलाइट इंटरफेस कहा जाता है।
जैसा कि ऊपर बताया गया है, जब आप पहली बार सेल चार्ज करते हैं तो लिथियम आयन इलेक्ट्रोलाइट के बीच में से होकर गुजरते हैं। इस दौरान विलायक के अणु लिथियम आयन को ढक लेते हैं। जब ये ग्रेफाइट तक पहुँचते हैं तो विलायक के अणुओं से ढका लिथियम आयन ग्रेफाइट से प्रतिक्रिया करके एक परत बनाता है, जिसे एस ई आई लेयर कहते हैं। ये एस ई आई लेयर एक छुपा हुआ वरदान है। इस इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रोलाइट के सीधे संपर्क को रोकता है और इलेक्ट्रोलाइट को क्षीण होने से बचाता है। एस ई आई लेयर तैयार होने की इस पूरी प्रक्रिया में पाँच प्रतिशत लिथियम का उपयोग हो जाता है। बाकी बचा पचानवे प्रतिशत lithium battery के मुख्य कार्य में योगदान देता है। एस ई आई लेयर की खोज हालाँकि संयोग से हुई थी, लेकिन दो दशकों के शोध और विकास के बाद सेल के अधिकतम प्रदर्शन के लिए वैज्ञानिकों ने एस ई आई लेयर की मोटाई और रासायनिक संतुलन को अनुकूलित कर लिया है। ये आश्चर्य की बात है कि आज से दो दशक पहले हम जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट इस्तेमाल करते थे, उनमें lithium-ion battery का उपयोग नहीं किया जाता था। विकास की अपनी अद्भुत गति के साथ आने वाले कुछ सालों में इसके 90 बिलियन डॉलर वार्षिक का उद्योग बन जाने की उम्मीद है। Lithium-ion battery के चार्ज डिस्चार्ज साइकिल की वर्तमान प्राप्त संख्या 3000 है। दुनिया भर के महान वैज्ञानिक इस साइकिल को बढ़ाकर 10,000 तक पहुंचाने के लिए लगातार प्रयास कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि आपको अपनी कार की बैटरी को बदलने के बारे में 25 वर्ष तक नहीं सोचना पड़ेगा। स्टोरेज मीडियम को ग्रेफाइट से सिलिकॉन में बदलने के लिए शोध में पहले ही कई मिलियन डॉलर लगाए जा चुके हैं। यदि ये सफल रहता है तो लिथियम आयन सेल की एनर्जी डेंसिटी पाँच गुना तक बढ़ जाएगी। हम आशा करते हैं कि इस वीडियो से आपको lithium-ion cells के सिद्धांत और उसके भविष्य के बारे में स्पष्ट जानकारी मिली होगी। कृपया हमें patreon.com पर सपोर्ट करना न भूलें।